इंडेसर्वीस के हम पीजा से कोशिन सॉल्फ करें थे और आज हम सॉल्फ करेंगे ISS 2016 Statistics paper 1 से टे कोशिन No. 61 तो देखिए हम आपके लिए कोशिन दिख दिख दिया है तो पहर हम कोशिन को बढ़ेंगे यहाँ पर consider the following data यहाँ पर एक data दिया हुआ है यहाँ हम देख सकते हैं what is the value of the integration 3 to 12 y dx बतला y कि अपर fx है y dx y dx when compute by Simpson one-third rule ठीक है तो देखिए यहाँ पर एक data दिया हुआ है तो पहले हम देखेंगे कि यहाँ पर हमें Simpson one-third use करना है तो पहले क्या क्या given हम वह देखेंगे तो देखिए तो देखिए यह data दिया हुआ है y not equal to minus 1 y1 equal to 1 y2 equal to 2 y3 equal to 3 ठीक है और यहाँ में जो h का मतलब difference जो है वह 3 है देखिए 3 और 6 और 3 difference है 6 और 9 में 3 और 9 और 12 में 3 difference है ठीक है अब यहाँ में कहा गया है कि Simpson one-third rule use करना है तो पहले हम formula लिख लेंगे तो देखिए हमने आपके लिए formula लिख दिया है तो देखिए यहाँ पर हम formula में value बैठाएंगे यहाँ पर देखिए h equal to 3 है तो यहाँ पर होगा 3 y3 अब यहाँ नट का लिखा है y0 का लिखा है y0 का लिखा है minus 1 ठीक है plus 4 देखिए यहाँ पर odd number के जो मतलब term से में बैठते है यहाँ पर odd number के कौन से term है यहाँ पर y1 है और y3 है देखिए y3 जो है वह yn है तो इसलिए one number के time से एक ही बैठेगा वह y1 तो यहाँ पर क्या बैठेगा 1 बैठेगा अब देखिए 2 into देखिए यहाँ यहाँ बैठता है event number के एक ही time हो यहाँ पर 2 into 2 होगा plus 3 ठीक है अब यहाँ आपके लिए solve कर देंगे तो देखिए हमने solve कर दिया और हमें answer क्या मिला हमें answer मिला A तो हम answer लिक लेंगे A उमीद करते हैं आपको question समझ में आया एक question क्या था यह Simpson one-third rule करके हमें integration solve करना था हमारे पास data given दिया हो था यहाँ पर data दिया हो यह y1, y2, yn बूल लिक लिया है इसका आप में formula लिखा formula में इसका आप value put किया यह formula कैसे आ रहा है इसमें अगर कोई confusion है आप comments में पूछ सकते है अगर आपको confusion होगा तो आप इसके लिए अलग video बना देंगे तो उमीद करते हैं तो आप कोई video समाज में आया है अगर वीडियो में कोई confusion है तो आप comments में पूछ सकते है या अगर आपको RSS related कोई भी question में कोई doubt है जो चाहते हैं कि आपके लिए solve कर दे आप वह भी comments में लिख सकते हैं हम आपकी doubt किया करने के पूरी कोशिश करेंगे अब वीडियो अच्छे लगाएं तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिए अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और ऐसे वीडियो देखने के लिए आप हमाई टूरे को subscribe कर दीजिए और आप दोनाइक की दीजिए जिससे हम जब भी वीडियो अप्लेट करेंगे आपको इसका नोटिशन मिल जाएगा और अगर आप इसको फेस्बूक देए तो फेस्बूक पेच को लाइक कर दीजिए थैंक्यू फॉर वाचिंग